गांडी नगर से अमिट शार जीत गए है इस वक्त की बड़ी कबार गांडी नगर गुजराद लोगसबा सीट से गुजराद के गांडी नगर लोगसबा सीट से अमिट शार चुनार जीत गए है और ये अभी अभी मिल रही ताजा जानकारी के अनुसार भारतिय जनता पार् और एवियम से चिनार जीतने के सिलसिले में जीता खाता खुल गया बारती जंता पार्टी और इंडिये के लिए और अमिद्शा के सामने जो प्रत्याशी कॉंगर्स की थी वो थी सोनल रमन भाई पटेल लेकिन वो नहीं जीत सकी और अमिद्शा ने बंपर वोटों से जीत हासल की है ये बड़ी ख़वर इस वक्की जहाँ चार सौ पार का सबसे ज़ादा नारा बुलन करने वाले अमिद शाह पूरे देश में ही नज़र आए गोर्मोरे साथ एक रियक्शन लेना चाहेंगे अमिद शाह चुनार जीत गए है एक बार फिर से बड़ी भूमिका में नज़र आएंगे केंदर सरकार में देगे दिशीत तोर पे और केवल यही चुनाओ ने इसके पहले भी उनका जो ट्रेक रिक रिकॉट रहा है पूरे गुजरात के अंदर में हम 26 के 26 सीटे जीतते रहे हैं और उसमें विशेश रूप से भूमिका मानी अमिस्सा जी की और मानी नरेन मोदी जी की रहती रही है जब से हम केंदर के अंदर में हैं चाहे हम पहला चुनाओ का जिकर कर लें 2014 और 2014 के तमाम रन्नी थी भारती जनता पार्टी के तमाम दिगज नेता उत्तर प्रदेश के इस रूप से मानी अमिस्सा जी की भूमिका और राष्टी अध्यक रहते हुए जिस प्रकार से हम सभी कार्यकरताओं का उन्होंने माग दर्सं किया मुझको लगता है कि उसी का परिनाम है जो लगातार हम यह तीसरा चुनाओ है और पूरे आत्म विश्वास के साथ हमने च चुनाओ लडा है और एक प्रकार से तीसरे बार सरकार बनाने की दिषा में जो ट्रेन भी दिखा रहा है और इतिहास रशने की दिषा में भारती जनता पार्टी आगे बढ़ रही है तो एक दिषा और दसा को तै करते हुए आगे बढ़ने का एक मोटिवेशन के साथ अमि साजी के रूप में आ रहा है तो मैं समझता हूँ कि अब यहां से यह सिलसिला प्रारंब हो जाएगा और जो ट्रेंड देख रहा है उससे भी हम आगे बढ़ते हुए निश्चित तोर पर पूर्ण महुमत के साथ करकार बनाते हुए जो हमारा लख्ष है और अब कॉंग्रिस जो है वो निश्चित पूमार और टीडीपी से बात करें बिल्कुल निश्चित पूपर के अब यह और कोई स्पश नहीं है लेकिन सूत्रों के अवाले से मिल रही जानकारी के बारे में अब अगर बात करें निश्चित पूमार जो अभी ठीक चुनार से पहले यह प्रनेता है आई एंडिया के और यह उसके बाद अब जिस तरह की चर्चा चल रही है विरेंजी मुझे लगता है कि इस बारे में भी बात करना लाजिमी हो जाता है निश्चित पूमार जिने नहीं कोशिश करूँगा लेकिन टीडीपी जो साउट में लीड कर रही है और निटीश कुमार जो अभी इस बक्त बिहार में अच्छी मजबूत सिती में दिखाई दे रहे और बीजेपी के साथ वो चले गए आई एंडिया यह के प्रनेता वो रहे और एन मौके पर उन्ह प्रदेश के बड़ी नेता सूत्रों से मिल रही है जानकारी कुछ बड़ा बदलाब देख सकते हैं कि और एक और इस बीच बड़ी खबर आ रही है अरुणाचल पश्चिम से किरन रिजीजू की जीत हो गई है देखिए अन्शे का अब जो रुजान है वो परिनामों में बदलने लगे है अपने महमानों के पास भी चलेंगे लेकिन उससे पहले एक बड़ी खबर अरुणाचल प्रदेश से अरुणाचल पश्चिम लोगसबा सीट के हम बात कर रहे है केंद्रिय मंत्री किरन रिजीजू की जीत हो गई है और केंद्रिय मंत्री जो उत्तर अरुणाचल पश्चिम लोगसबा सीट से चुनाव जीत गया है नबाम तुकी को उन्होंने कॉंग्रेस पाल्टी के एक दावर नेता जिने हराया किरन रिजीजू एक बार फ्रे से चुनाव जीत का रुसंजद भेज़ दिया है जनता जनारदन नोंने और यहां एक अच् बिलकुल और देखें केरन रिजीजू अरुनाचल पश्चिन से जीत हासिल उन्होंने की है तो इसका इफेक्ट बहुत जादा नौर्टीस टेरिया के साइट भी पढ़ सकता है जैसा कि अगर पहले ही हम देख रहें कि उन्होंने जीत हासिल की है तो और भी जो नतीज़ आ रहे थे कि बातचीत का जो सिल्सिला है वो हर कोई इधर से उधर कर ही रहा है जी नितीश कुमार जो है नितीश कुमार से और टीडीपी से कॉंग्रिस बात कर सकती है तो यह क्या बातचीत हो सकती है कि पीच में किस तरीके से बातचीत चलेगी बिलकुल इंदौर चलेंगे आजी इस वक्त में पूर लोगसभा स्पीकर सुमित्रा महाजन जी के घर में मौजूद हूँ हमारे साथ में हैं ताइस हम बाचीत करेंगे ताइज निउस 18 में ताइज रुजान आने लग गए हैं धेदरे परणाम सामने आ रहे हैं क्या कुछ कहेंगे आप मैं इतना ही कहूँगे कि हिंदुस्तान का वोटर समझदार हो गया है और हिंदुस्तान में प्रजात अंत्र जो चलता है और जो इलेक्षन की पद्धती है कही ना कही ऐसे हैं कि प्रजात अंत्र को कोई कुछ नहीं इधर उधर कर सकता है लोग अपने तई सोचते भी है और अलग-अलग जगे पे अलग-अलग voting यह दिख रहा है हमें तो एक बात तो है कि मुद्दे भी कभी-कभी अलग चलते हैं कई प्रदेशों में कुछ मुद्दे अलग चलते हैं ऐसा थोड़ा-बहुत हो रहा है मगर इन जनरल जो सिस्टेम चल गई है वो यह दिखती है कि लोग अच्छा काम चाते हैं लोग प्रामानिकता से काम करते हैं और प्रजात अंतरकी लिए भारत अब देरे-देरे तैयार हो गया अगर इन दोर की बात करें तो इन दोर में जहाँ एक तरफ बीजेपी बड़ी जीत के ओर है लेकिन नोटा भी एक लाग पार हो गया तैयार आप एक बात समझ लो इन दोर तो एक सूझ आ गई उनको कॉंग्रेसियों ने सोचा आप करें तो क्या करें लेकिन जैसे हमने इतने चुनाओं हो गए हमने देखा कि भाजपा के वोट बढ़ रहे हैं लेकिन कॉंग्रेस का कुछ फिक्स वोटर यह हर जगे रहता है पीडी दर पीडी कई बार रहता है या वैसे भी रहता है कुछ अलग-अलग कारणों से तो ऐसा तो नहीं हो सकता कि कॉंग्रेस के व्यक्ति ने वेड्रा कर दिया जो भी कुछ नाटक इंदोर में हुआ मैंने इसलिए पहले कहा प्रजात अंत्र में वोटर भी समझदार हो गया कि ठीक हो रहा है कि नहीं हो रहा है कुछ बाते और कॉंग्रेस का वोटर अब जाएगा तो कहां जाएगा मुझे किसी को नहीं देना क्योंकि मुझे देना है तो कॉंग्रेस को देना हो सकता है इससे इतना ही होगा कि अगर एक लाख दो लाख तक भी नोटा पहुंचता है तो उतने तो कॉंग्रेस के फिक्स वोट है उसके आगे फिर इधर उधर के जबाव में क्लीन स्वीप उत तंत्र हिंदुस्तान में मजबूत हो गया ताई मध्यप्रदेश में तो क्लीन स्वीप नजार आ रहा है उन्तिश को तीट लेकि थोड़ा सा उत्तर प्रदेश में नुकसान भी नजार आ रहा है मुझे बाकी की बात नहीं मैं तुमालू मगर मैं हमेचा बोलती हूं मुझे हमारे मध्यप्रदेश पर गर्व इसलिए होता है कि मध्यप्रदेश का संगटन मजबूत है मैं बार बार एक ही बात करती हूं संगटन को मजबूत करो आपको कोई नहीं हरा सकता है सब्सक्राइब कर दो कौन सा फैक्टर लगता हो इस बार चुनाओं में नहीं इस चुनाओं में फैक्टर तो नरेंद्र बोदी उनका काम मिंस नरेंद्र बोदी और उनके मंत्री मंडल का काम राम बंदी भीपूर बीजेपी की कीर्टी देवी जीती हैं तो बीजेपी के जो बढ़त वाले नेता थे अब मुझे लग रहा है वो रुजान जो थे अंच्रिका परिणामों में बदला शुरू हो गए हैं बिलको लहरा हाला कि हम अब भी देख रहे हैं कि रुजानों में चाहे त्रिपुरा हो चाहे वो गुजरात हो चाहे कहीं से भी किसी भी तरीके के नतीजे आ रहे हो और बीजेपी के लिए पॉजिटिव क्यों ना हो लेकिन रुजान जो है वो तीन सो तक पहुँच जाए तो कॉंग्रेस के लिए भी रुजानों की अगर बात करें तो पॉजिटिव है ये 231 सिटे कॉंग्रेस की उजाती हुई नजर आ रही है तो पहले ये 300 टच कर जाए तो ये माने कि भारती जनता पार्टी के लिए ये पॉजिटिव होगा हाला कि अभी विपक्षियों के ल रुजानों में भी नजर आ रहे हैं एक सीट जो है वो 36 गड़ की कॉंग्रेस के लिए जाती हुई नजर आ रही है सतीश हैलिया साब हमारे साथ जुड़के हैं सतीशी बहुत स्वागत है न्यूजिटिन मद्रदेश अतीजगड़ पर जो रुजान थे वो अब परिणामों में बदलना शुरू हो गए हैं कई बड़े कैडिडेट्स की जीद के रिजल्ट क्लियर हो चुके हैं लेकिन अभ भारती जंता पार्टी की जो प्रचंड उम्मीदे थी उसको मद्दान के प्रतिशत ने किस तरह प्रभावित किया किस तरह से कम किया है और यह जो कॉंग्रेस के साथ की जो पार्टी हैं जो इन्डी एलाइंस जो बना था वो पूरी तरह से बहुत मुकमल नहीं बन पाया लेकिन इसके बावजूद उसकी तरफ जो रुजान दिख रहे हैं कॉंग्रेस की इंडिविजन स्टेट देखे रुजान में हम और उससे जुड़े हुए जो दल है इंडी एलाइन से उनके अगर हम रुजान दिखें तो एगजिट पोल से अभिन्द दिख रही है इस्ति लेकिन इसवार लगता है कि वह कॉंग्रेस और सपा का जो गढ़णदन है या आमादमी पार्टी का दिल्ली में या और कहीं इस पार मद दाताना उसको बहुत उनके गढ़णदन को उनके जो लाइक माइनेट जो मद दाता है उन्होंना उसको पॉजिटिवली लिया है ठी हो तो बेपक्स जरूर चाहिए देश को